मेरे प्यारे छात्रों, आज हम VAKYA KE BHED के प्रकार की जानकारी प्राप्त करेंगे। VAKYA KE BHED दो प्रकार के होते हैं, अर्थ के आधार पर, दूसरा रचना के आधार पर। अर्थ के आधार के भेद आठ हैं। पहला, विधानवाचक वाक्य। जिन वाक्यों में कार्य न करने तथा न होने का कथन हो उसे विधानवाचक वाक्य कहते हैं, जो साधारण वाक्य होता है। जैसे, नीना आज गाएगी, गिरीश कविता पढ़ता है। यहाँ नीना तथा गिरीश की क्रिया साधारण है, इसलिए यह विधानवाचक वाक्य कहलाते हैं। निषेधवाचक वाक्य। जिन वाक्यों से कार्य के न होने का भाव समक्ष आता है उसे निषेधवाचक वाक्य कहते हैं। उदाहरण है, मैंने मिठाई नहीं खाई, मैंने चॉकलेट नहीं खाई, उसने पैसे नहीं चुराए। यहाँ नहीं निषेधवाचक की ओर संकेत करता है। तो चलिए प्रश्नवाचक वाक्य पर ध्यान केंद्रित करते हैं। जिस वाक्य के द्वारा किसी प्रकार का प्रश्न किया जाता है वह प्रश्नवाचक वाक्य होता है। जैसे, राम की पत्नी कौन है? सम्राट अशोक कहाँ के राजा थे? सिद्धार्थ कहाँ रहते थे? यहाँ कौन तथा कहाँ प्रश्न के रूप में समक्ष आने से प्रश्नवाचक वाक्य कहलाते हैं। आज्ञावाचक वाक्य। जिस वाक्य के द्वारा आज्ञा दी जाती है या प्रार्थना की जाती है उसे आज्ञावाचक वाक्य कहते हैं। जैसे, आप वहाँ बैठिए, तुम शांत रहो, कृपया धीरे बोलिए, उस गरीब की मदद करो। यहाँ आदरपूर्वक तथा अधिकार के आधार पर वाक्य समक्ष आने से आज्ञावाचक कहलाते हैं। विस्मयादिबोधक वाक्य।
जिस वाक्य से किसी तरह की गहरी अनुभूति प्रकट होती है तथा हैरानी प्रकट होती है, उसे विस्मयादिबोधक वाक्य कहते हैं। जैसे, ओह, कितनी गर्मी हो रही है। आहा, कितना सुंदर महल है। बाप रे, कितना सुनसान जंगल है। यहाँ ओह, आहा तथा बाप रे द्वारा गहरी अनुभूति का तथा आश्चर्य प्रकट हो रहा है। इच्छावाचक वाक्य। जिस वाक्य से इच्छा, आशीर्वाद, आशा तथा आकांक्षा का ज्ञात होता है, उन्हें इच्छावाचक वाक्य कहते हैं। जैसे, आपकी परीक्षा सफल हो, ईश्वर करे तुम्हें अच्छी नौकरी मिल जाए। इन वाक्यों में आशा तथा आशीर्वाद द्वारा इच्छा प्रकट होती है, इसलिए जो इच्छावाचक वाक्य कहलाती है। संकेतवाचक वाक्य। जिस वाक्य में एक क्रिया का होना दूसरी क्रिया पर निर्भर करता है, जैसे यदि बारिश होती तो वन उपवन खिल जाते। जब बच्चे घर पर होते हैं तो घर में रौनक होती है। यदि छुट्टियां होंगी तो हम शिमला चलेंगे। यहाँ यदि, तो, जब, तो संकेत शब्द है। संदेहवाचक वाक्य। जिस वाक्य में वक्ता संदेह की भावना प्रकट करता है, जैसे शायद मैं कल पाठशाला नहीं जाऊंगा, शायद आज बाजार बंद होगा, संभवतः वह मंदिर जाएगा। यहाँ शायद तथा संभवतः संदेह दर्शाते हैं। यह थे अर्थ के आधार पर VAKYA KE BHED। तो बच्चों, हम इन वाक्यों का अभ्यास करें। देखें आपने कितना समझा। आपको कुछ वाक्य दे रही हूँ जिसके प्रकार आपको बताने हैं, तो तैयार हो जाइए। क्या दादी पूजा कर रही हैं? बच्चे पढ़ नहीं रहे हैं। तुम आइसक्रीम मत खाओ। काश मैं पढ़ता। वाह, तुमने सुंदर चित्र बनाया है। जब तुम आते हो तो घर में शोर बढ़ता है।
क्या बच्चा फिर चल सकेगा? मैं दुबई नहीं गया था। संभवत कोरोना कम हो जाए। छात्र कलम से लिखे। अरे, तुम फिर आ गए। आइए छात्रों, अब हम अपने उत्तर भी जांच लें। प्रश्नवाचक वाक्य, निषेधवाचक वाक्य, आज्ञावाचक वाक्य, इच्छावाचक वाक्य, विस्मयादि वाचक वाक्य, संकेतवाचक वाक्य। प्रश्नवाचक वाक्य, निषेधवाचक वाक्य, संदेहवाचक वाक्य, आज्ञावाचक वाक्य, विस्मयादिबोधक वाक्य। बिल्कुल सही उत्तर। आशा है आपने अर्थ के आधार के भेद के प्रकार को समझा होगा। अब हम आगे बढ़ेंगे। रचना के आधार पर वाक्य। रचना के आधार पर वाक्य के तीन प्रकार हैं। सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य। सरल वाक्य, जिस वाक्य में एक उद्देश्य तथा एक ही विधेय होता है, जिसमें एक ही क्रिया तथा एक ही कर्ता हो, जिसे सरल वाक्य कहते हैं। जैसे, सचिन किताब पढ़ता है, हुसैन कविता लिखता है, रुखसार थैला लेकर चली गई, माधवी मंदिर गई है। प्रस्तुत उदाहरण में एक उद्देश्य और एक क्रिया है जो वाक्यों को सरल दर्शाते हैं। कुछ और उदाहरण भी लेते हैं, जैसे प्रतिभा लेख लिखती है, नूतन बहुत तेज दौड़ती है, भावना पुस्तक पढ़ती है, सोनी चलती रहती है, सुलेखा खाना खाती है। अब हम मिश्र वाक्य की ओर बढ़ेंगे।
जिसमें सरल वाक्य के साथ कोई भी अन्य उपवाक्य हो, उस वाक्य को मिश्र वाक्य कहते हैं। मिश्र वाक्य एक से अधिक वाक्य से बनता है, जिसे जोड़ने के लिए संयोजक अव्यय का प्रयोग होता है, जैसे जो, जितना, कि, उतना, जैसा, वैसा, यद्यपि, तथापि, जहाँ, वहाँ आदि। जैसे नितिन ने घर खरीदा जो उसके मित्र का था। नितिन ने घर खरीदा, यह प्रधान वाक्य है और जो उसके मित्र का था, यह वाक्य आश्रित वाक्य है। इस वाक्य में दो उद्देश्य तथा दो उपवाक्य है, इसलिए इसे मिश्र वाक्य कहते हैं। मिश्र वाक्य के अन्य उदाहरण इस प्रकार हैं। जो औरत कमरे में बैठी है वह मेरी बड़ी बहन है। यदि मन लगाकर पढ़ोगे तो अवश्य पास हो जाओगे। मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि वो झूठ बोल रही है। यहाँ वाक्य में जो, वह, यदि, तो, कि संयोजक शब्दों से मिश्र वाक्य बनाए गए हैं। आइए अब हम संयुक्त वाक्य की परिभाषा समझें। वाक्य में दो या दो से अधिक उपवाक्य शामिल हो तथा सभी उपवाक्य मुख्य हो, उन वाक्य को संयुक्त वाक्य कहते हैं। इस वाक्य में संयोजक अव्यय होते हैं, जैसे नहीं तो, किंतु, परंतु, क्योंकि, इसलिए, तथा आदि। कुछ संयुक्त वाक्य के उदाहरण देकर आपको विस्तार से समझाना चाहती हूँ। जैसे शीतल बीमार थी, इसलिए खेल में शामिल नहीं हुई। नीरू ने परीक्षा अच्छी तरह दी, किंतु अंक अच्छे नहीं मिले। हीना ने किताब पढ़ी, परंतु वह समझ नहीं सकी। साक्षी ने गरीब को देखा और रो पड़ी। राजेश स्टेशन झटपट पहुंचा, फिर भी रेल छूट गई।
इस प्रकार यहाँ दो वाक्यों को जोड़ने का कार्य संयोजक शब्द इसलिए, किंतु, परंतु और तथा फिर भी है। मेरी उम्मीद ही नहीं बल्कि पूर्ण विश्वास है कि आपको VAKYA KE BHED समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद।